नमस्कार, आज के इस वीडियो में जानेंगे यदि आप AEPS संचालक हैं तो कहीं इनकम टैक्स का लफड़ा ना हो जाए आपको और ना ही आपका अकाउंट से टीडीएस कट जाए। जी हाँ, यदि आप आधार निकासी का काम करते हैं तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं AEPS संचालक यानी कि रिटेलर किसी भी कंपनी का आईडी चलाते हैं जो अपने खाते में सेटलमेंट करते हैं, वैसे में कितना ट्रांजैक्शन आप कैश ट्रांजैक्शन फ्री है और एक साल के अंदर कितनी ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको इनकम टैक्स का लफड़ा ना हो या फिर आपको टीडीएस नहीं कटेगा। सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो में, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। यदि आप आधार से निकासी का काम करते हैं तो AEPS संचालक जो है अपने ही खाते में सेटलमेंट करते हैं। वैसे में कैश निका ग्राहकों को पैसे देने के लिए आपको कैश की ज़रूरत होती है और ग्राहक जो है कई सारे रिटेलर जो है वो सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट का इस्तेमाल करते हैं। वैसे में 90% लोग जो है वो सेविंग अकाउंट को ही यूज करते हैं। तो ये बेहद ज़रूरी है आपको जानना कि कितने ट्रांजैक्शन आप कर सकते हैं जो कि टीडीएस आपका ना कटे, किसी भी तरह का कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन एक छोटा सा निवेदन, आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो EASY CASH POINT चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ लाइक डिसलाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आपको बता दें, यदि आप आधार से निकासी का काम करते हैं और अपने खाते में सेटलमेंट करते हैं, वैसे में आपके मन में एक डर बना हुआ होता है कि क्या टीडीएस कटेगा, क्या इनकम टैक्स का कुछ लफड़ा रहेगा। तो सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे, चाहे आप करंट अकाउंट यूज करते हो या फिर सेविंग अकाउंट यूज करना आ, करते हो, तो वैसे में आपका टीडीएस कब कटता है, कितने ट्रांजैक्शन करने पे कटता है। आपको बता दें, बैंक जो है अकाउंट आपका चाहे दो हो या चार हो, उससे कोई मतलब नहीं होता है। एक पेन नंबर पर जो आपका व्यक्तिगत पेन नंबर होता है वहां पर आप चाहे सेविंग अकाउंट हो या करंट अकाउंट हो, जो है आयकर अधिनियम धारा 194N के तहत अगर कोई व्यक्ति एक वित्तीय वर्ष में 20 लाख से अधिक का नगद निकासी करता है तो वैसे में टीडीएस देना पड़ता है। तो ये चीज़ें तो आपने समझ लिया कि एक साल के अंदर यदि आप 20 लाख से अधिक का निकासी करेंगे, चाहे वो एटीएम से हो या फिर बैंक से जाके आप निकालें, किसी भी तरह से कैश ट्रांजैक्शन आप करेंगे तो वैसे में आपको टीडीएस देना पड़ेगा। आपको बता दें, लेकिन इनमें खास बात है कि उन रिटेलर को कोई परेशानी नहीं होगा जो टीडीएस जो है 20 लाख से अगर अधिक भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो उन रिटेलर को कोई भी समस्या नहीं होगा जिन्होंने पिछले तीन साल जो है लगातार आईटीआर फाइल किया है। यानी कि कहने का मतलब, यदि आप आईटीआर फाइल तीन साल तक लगातार करते हैं तो वैसे में आपके अकाउंट की जो लिमिट होती है वो एक करोड़ रुपया हो जाता है। तो यानी कि यदि आप आईटीआर फाइल नहीं करते हैं तो वैसे में आपको 20 लाख से ऊपर के ट्रांजैक्शन पर टीडीएस देना पड़ता है। चलिए किसी अगले वीडियो में हम जानेंगे कि कितना टीडीएस देना पड़ेगा। आज तक के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपने दोस्त जनों को सब्सक्राइब।
ये वीडियो को शेयर करें ताकि उनको भी ये जानकारी मिल जाए कि AEPS अगर चलाते हैं तो आपको कब तक टीडीएस नहीं कटेगा आपके खाते से, ये जानकारी मिल सके।